Hello everyone, this is AV और आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम हमारे Source Code को गिटहब से डाउनलोड करेंगे और उसके बाद हम हमारे Source Code को स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि कैसे हम हमारे IntelliJ IDEA पर ओपन कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को Source Code को IntelliJ IDEA पर ओपन करने में प्रॉब्लम आती है, कई लोग ओपन कर लेते हैं बट उसके बाद एरर्स आते हैं। तो कैसे ओपन करना है और जो एरर्स दिखते हैं उन सभी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं, फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। हमारे सामने हमारी जो स्क्रीन है ये ओपन हो चुकी है। यहाँ पर हमारी गिटहब प्रोफाइल ओपन है और साथ में हमारा जो bank management system Java project है इसकी जो रिपोजिटरी है ये हमारे सामने ओपन है। ये इसका Source Code पूरा यहाँ हमको देखने के लिए मिल रहा है। इसकी जो लिंक है वो नीचे आपको जो हमारी प्रोजेक्ट वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। ठीक है, जब आप लिंक को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप की स्क्रीन जो है ये ओपन होकर के आएगी। यहाँ पर आप चेक करो, यहाँ पर आपको मिलता है एक कोड का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करो। इसके बाद नीचे आपको एक डाउनलोड जिप का ऑप्शन मिलता है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी जो एक फाइल है ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। वो फाइल जो होगी वो हमारा Source Code होगी। ठीक है, तो हमारी जो फाइल है ये डाउनलोड हो चुकी है। अब जिस फोल्डर में हमारी फाइल डाउनलोड हुई है वहाँ पर चलते हैं। आप यहाँ पर चेक करो, हमारी जो फाइल है ये डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर Bank Management System के नाम से हमारी फाइल डाउनलोड हुई है। अभी जो ये फाइल है ये जिप फाइल है, हमको इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो हम फाइल को सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करेंगे, हमारे पास यहाँ पर एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन होता है, यहाँ पर आप क्लिक करो। उसके बाद नीचे एक्सट्रैक्ट का यहाँ पर ऑप्शन है, इस पर क्लिक करो और आपकी जो फाइल है ये एक्सट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी। एक्सट्रैक्ट होने के बाद एक और फोल्डर आपके सामने बनकर मिलेगा। ठीक है, इस फोल्डर को जब आप ओपन करोगे तो इसके अंदर आपके पास सारे Source Code वाली जो फाइल्स हैं वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब इस फोल्डर को हम हमारे IntelliJ IDEA पर ओपन करेंगे। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अभी इसको मैं क्लोज करता हूँ और हमारा जो IntelliJ IDEA है इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं IntelliJ IDEA को ओपन करता हूँ, ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारी जो आईडीई है वो ओपन होना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो हमारा जो IntelliJ IDEA है ये ओपन हो चुका है। यहाँ पर अभी जो प्रोजेक्ट ओपन है ये हमारा Hospital Management System जो प्रोजेक्ट है ये अभी मेरे सामने ओपन है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ऊपर आप देखो, यहाँ पर हमारे पास थ्री डॉट्स हैं। यहाँ पर थ्री डॉट्स पर जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक ड्रॉप डाउन ओपन होगा। फाइल पर क्लिक करोगे तो एक साइड बार ओपन होकर के आएगा और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होता है ओपन का। जब इस ओपन पर क्लिक करोगे आप तो आपके सामने यहाँ पर एक, एक विंडो ओपन होकर के आएगी और यहाँ पर जो जिप फाइल आपने डाउनलोड करी है उस जिप फाइल को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप चेक करो, हमारे सामने जो हमारी Bank Management System जो जिप फाइल थी उसको मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ। तो अभी एक फोल्डर दिखा रहा है हमको Bank Management System मास्टर के नाम से। यहाँ पर हमारे पास इस फोल्डर पर जब क्लिक करते हैं, साइड में देखो एक एरो है, इस पर क्लिक करो। ठीक है, इसके अंदर की जो फाइल्स हैं ये हमारे सामने ओपन होकर के आती हैं। अब यहाँ पर देखो एक ब्लू कलर से हमको फोल्डर का आइकन दिख रहा है और साथ में वापस हमारा Bank Management System हमको नेम दिख रहा है और फिर इसके अंदर हमको बाकी सारी फाइल्स देखने के लिए मिल रही है। तो आपको क्या करना है, जो ये ब्लू कलर का जो आइकन हमको दिख रहा है फोल्डर वाला, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस फोल्डर को जब आप सिलेक्ट करोगे और फिर यहाँ पर आपको ओके प्रेस करना है। ओके पर प्रेस करो, अब हमारा जो फोल्डर है वो ओपन होगा। यहाँ पर हमसे पूछ रहा है, इस पर हमको क्लिक करना है ट्रस्ट प्रोजेक्ट पर और न्यू विंडो पर ओपन करना है कि सेम जो विंडो अभी ओपन है उस पर ओपन करना है। तो मैं क्या करता हूँ, दिस विंडो पर क्लिक कर देता हूँ। तो जो Bank Management System फोल्डर हमने सेलेक्ट किया है वही सेम प्रोजेक्ट अब हमारा intellij idea पर ओपन होना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा जो प्रोजेक्ट है ये ओपन हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो ऊपर हमारे पास प्रोजेक्ट का सिलेक्टेड है, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपका जो यहाँ पर प्रोजेक्ट फाइल सिलेक्टेड नहीं होना चाहिए, प्रोजेक्ट का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो आप जैसे प्रोजेक्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करोगे यहाँ पर आपके सामने सारी फाइल्स देखने के लिए मिल जाएगी। अब जो हमारा java कोड है वो मिलेगा हमको एस आर सी फोल्डर के अंदर। एस आर सी फोल्डर का मतलब होता है source फोल्डर। तो यहाँ पर क्लिक करो, इसके अंदर हमारा आइकन्स भी आ गए हैं सारे और साथ में हमारा जो Bank Management System पैकेज वाला फोल्डर है वो भी हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। इसको ओपन करते हैं, सभी जो हमारी क्लासेस है java की वो हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। अब यहाँ पर जैसे लॉगिन क्लास है हमारी, तो मैं लॉगिन क्लास को ओपन करता हूँ। यहाँ पर लॉगिन क्लास को ओपन किया, देखो कोड हमारा सही से ओपन होकर के हमको देखने के लिए मिल रहा है। अब क्या करते हैं, अब मैं इसको डायरेक्ट रन करता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ ऊपर रन पर और हमारी जो क्लास है वो रन होना शुरू हो चुकी है। अब आप यहाँ पर चेक करो, हमारी जो क्लास है वो रन नहीं हुई और हमको यहाँ पर साइन अप क्लास ओपन होकर के मिली, और क्योंकि हमारा साइन अप क्लास में एरर है और क्या एरर है वो हमको नीचे देखने के लिए मिल रहा है कि हमारा जो कैलेंडर वाला पैकेज है वो एग्जिस्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि हमारे प्रोजेक्ट के अंदर जो जार फाइल्स होती हैं वो जार फाइल्स इंपोर्टेड नहीं है। तो हमको हमारे प्रोजेक्ट के अंदर सभी की सभी जार फाइल्स जो हैं वो इंपोर्ट करना पड़ेंगी। तो जब भी आप किसी Source Code को डाउनलोड कर रहे हो तो वहाँ पर उस कोड के अंदर आपको जार फाइल्स को इंपोर्ट करना होगा। तो जार फाइल्स की जो लिंक है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जो हमारी प्रोजेक्ट वीडियोज़ हैं उनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। और यही सारी चीज़ें मैंने वहाँ पर भी सेपरेटली एक्सप्लेन करी हुई हैं। अब जैसे हमारा कैलेंडर के पैकेज पर एरर आ रहा है तो हमको क्या करना पड़ेगा, कैलेंडर के लिए हमको जार फाइल को इंपोर्ट कराना पड़ेगा। तो वापस थ्री डॉट्स पर क्लिक करते हैं, फाइल पर क्लिक करते हैं, फिर यहाँ पर हमारे पास प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर का ऑप्शन होता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक न्यू विंडो ओपन होकर के आएगी। इसके बाद हम लाइब्रेरीज पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर आप देखो एरर है, जे कैलेंडर क्लास में भी एरर है और माई सीक्वल कनेक्टर में भी एरर है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों फाइल्स को सेलेक्ट करेंगे और डिलीट प्रेस करके इन फाइल्स को डिलीट कर देंगे। राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देखो डिलीट का ऑप्शन है, इस डिलीट पर क्लिक करते हैं, कंफर्मेशन हमसे मांग रहा है, सच में आपको डिलीट करना है, ओके पर क्लिक करके फाइल्स को हम डिलीट कर देंगे। अब क्या करेंगे, दोबारा से हम यहाँ ऊपर प्लस का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, java पर क्लिक करेंगे और हमारी जे कैलेंडर वाली जो जार फाइल है इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर हम ओके पर क्लिक कर देंगे। फिर से हमको यहाँ पर मॉड्यूल्स को इंपोर्ट करवाने के लिए कंफर्मेशन मांगेगा, हम इसको ओके प्रेस कर देंगे और हमारी फाइल जो है इंपोर्ट हो जाएगी। अब क्या करना है, सबसे पहले आपको अब अप्लाई पर क्लिक करना है, अप्लाई पर क्लिक करो, फिर करो ओके पर क्लिक। तो अब आप यहाँ पर चेक कर सकते हो हमारे जो पैकेज पर ऊपर एरर था कैलेंडर वाले पैकेज पर वो रिमूव हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, अब दोबारा से एक बार रन करते हैं। तो मैं वापस से यहाँ पर लॉगिन क्लास को रन करता हूँ और यहाँ पर चेक करते हैं अब कि आपको ये एरर आ रहा है क्या। तो यहाँ पर आप चेक करो हमारी जो साइन अप क्लास, एक सेकंड गलती से हमारी साइन अप क्लास रन हुई, ठीक है, हमको राइट क्लिक करके रन करना पड़ेगा लॉगिन क्लास को, तो राइट क्लिक करके रन करते हैं और हमारी जो लॉगिन क्लास है बिल्कुल परफेक्टली रन हो गई। तो अब साइन अप पे चलते हैं। साइन अप पे यहाँ पर मैं एंट्री कर देता हूँ सारी डिटेल्स की। यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ईमेल मैं भी नॉर्मल दे रहा हूँ, सारी डिटेल्स को फिल करके नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। तो अब देखो पीछे हमारे पास दोबारा से एरर आ गया। क्या एरर आया? तो यहाँ पर आप चेक करो, हमको वापस से बोल रहा है नो सूटेबल ड्राइवर फाउंड। मतलब इसका ये है कि हमारे जो ड्राइवर जेडीबीसी का जो ड्राइवर होता है, जो हमने जार फाइल इंपोर्ट करवाना होती है हमारे प्रोजेक्ट लाइब्रेरी के अंदर, वो हमारी मिसिंग है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, दोबारा से जेडीबीसी के लिए जो हमारी जार फाइल होती है उसको इंपोर्ट कराना पड़ेगा। तो थ्री डॉट्स पर ऊपर दोबारा क्लिक करो, वापस से फाइल पर क्लिक करो, प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर पर आ जाओ और फिर इसके बाद यहाँ पर लाइब्रेरीज पर आप ऑलरेडी हैं अभी अपन, ठीक है। तो अगर आप नहीं हो तो लाइब्रेरीज पर क्लिक कर लेना। फिर देखो यहाँ पर जे कैलेंडर की जार फाइल हमारे पास इंपोर्टेड है। अब हम वापस प्लस पर क्लिक करेंगे, ऊपर java पर क्लिक करेंगे और हमारा माई सीक्वल कनेक्टर java के नाम से जार फाइल होती है उसको सेलेक्ट करके हम ओके पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर वापस ओके पर क्लिक करेंगे, इसके बाद हम यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर हम दोबारा से ओके पर क्लिक कर देंगे। अब फिर से हम हमारी लॉगिन क्लास को रन करते हैं। यहाँ पर मैं लॉगिन क्लास को रन करता हूँ, हमारा प्रोजेक्ट जो है रन हुआ, ठीक है। लॉगिन क्लास हमारे सामने आई, यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करते हैं, वापस से सभी डिटेल्स जो है वो यहाँ पर मैं एंटर कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर डेट को सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर यहाँ पर सारी डिटेल्स जो हैं इसको हम फिल कर देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर चेक करो आप, जब हम नेक्स्ट स्क्रीन पर रीडायरेक्ट हो गए, इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे जो डेटा था वो टेबल में जाकर के सेव हो चुका है। अब यहाँ पर भी मैं सारी चीज़ों को एंटर कर देता हूँ और यहाँ पर एक बार एंटर करके नेक्स्ट पर फिर से क्लिक करता हूँ, मतलब हम वापस से रीडायरेक्ट हो गए। इसका मतलब जो प्रीवियस स्क्रीन का जो डेटा था वो हमारे टेबल में जाकर के इंसर्ट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर फिर से डिटेल्स को एंटर करके हम यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारा जो कार्ड नंबर ऑफ पिन है ये भी जनरेट हो गया। इसका मतलब हमारा प्रोजेक्ट जो है वो बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को अब दिक्कत कहाँ पर आती है, हमारे प्रोजेक्ट को अपने Source Code को डेटाबेस के साथ कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर देखो कौन क्लास पे हमारा जो डेटाबेस है वो कनेक्शन के कोड है, ठीक है। तो, तो ये कौन क्लास को मैं यहाँ पर ओपन कर दोगे तो यहाँ पर आप चेक करो कि हमारे जेडीबीसी का जो कोड है वो हमारा यहाँ पर होता है, ड्राइवर मैनेजर वगैरह जो है उसके कोड हमारे यहाँ पर होते हैं। तो यहाँ पर जब हम हमारे डेटाबेस से कनेक्ट करते हैं प्रोजेक्ट को, तो जिस नेम से आपने डेटाबेस बनाया होता है वो आपको नेम यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। जो बैंक सिस्टम नाम से मैंने डेटाबेस बनाया हुआ है, मैंने यहाँ पर मेंशन किया है बैंक सिस्टम, ठीक है। इसके बाद यूजर नेम जो होता है आपके डेटाबेस का वो आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। बाय डिफॉल्ट हर एक डेटाबेस का जो यूज़र नेम होता है बाय डिफ़ॉल्ट रूट होता है, ठीक है। अगर आपने चेंज किया है रूट के अलावा कुछ और नेम सेट किया है वहाँ पर, तो आप उस अकॉर्डिंग रख लेना अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पर मेरा बाय डिफ़ॉल्ट है तो मैंने यहाँ पर रूट लिया हुआ है। इसके बाद जब आप MySQL वर्कबेंच को इंस्टॉल करते हो, वहाँ पर आपने जो भी पासवर्ड को सेट करवाते हो अपने डेटाबेस को ओपन करने के लिए, वो सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर भी एंटर करना पड़ता है। जैसे मैंने यहाँ पर 111 एंटर किया हुआ है, आपके डेटाबेस का, आपके MySQL वर्कबेंच का जो भी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। और इतना करने के बाद आपकी जो टेबल्स हैं वो आपको वीडियोस देखना पड़ेंगी, जो हमारे प्रोजेक्ट सीरीज़ है उसकी वीडियोस आपको वहाँ पर वॉच करना पड़ेगी, और जो सभी टेबल्स हैं डेटाबेस के अंदर वो टेबल्स आपको वहाँ से देख करके क्रिएट करना पड़ेगी। इस तरीके से आप अपने Source Code को रन कर सकते हो IntelliJ IDEA के अंदर। बहुत सारे लोगों को जार फाइल्स को इंपोर्ट करवाने में दिक्कत आती है, तो कई बार होता है कि आप एक बार अगर किसी फाइल को, जार फाइल को इंपोर्ट करवाते हो तो वो सही से इंपोर्ट नहीं हो पाती और आपका जो एरर है वो रिमूव नहीं होता। तो आपको क्या करना है, जो आपकी जार फाइल है उसको डिलीट करो, यहाँ पर वापस आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करो, फाइल पर आओ, प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर पर आओ, लाइब्रेरीज पर जो हमारी ये जो दो जार फाइल्स हैं, अगर आपके इंपोर्ट करवाने के बाद भी एरर जो है आपके रिमूव नहीं हो रहे हैं कोड में से, तो सिंपली क्या करो, जार फाइल पर क्लिक करो, राइट क्लिक करो, डिलीट पर दबाओ और वापस से दोबारा प्लस के साइन पर क्लिक करके अपनी जार फाइल को इंपोर्ट करवाओ। तो बहुत सारे लोगों को ये चीज़ में प्रॉब्लम होती थी कि भाई कैसे हम आपके गिटहब से Source Code को डाउनलोड करें और फिर उस Source Code को हम हमारे IntelliJ IDEA पर ओपन करें। बहुत सारे लोग ओपन तो कर लेते थे बट जो एरर्स आ रहे थे जार फाइल के कारण वो उनको समझ में नहीं आता था और वो वहाँ पर कंफ्यूज होते थे। तो सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर दी हैं। अब जो डेटाबेस की टेबल्स आपको क्रिएट करना पड़ेगी वो आपको प्रोजेक्ट सीरीज़ को देखना पड़ेगा और वहाँ से देख करके आपको सारी टेबल्स को क्रिएट करना पड़ेगा और तब जा करके आपका जो पूरा प्रोजेक्ट है वो सही से काम करने लगेगा। तो होप्स आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हुई हो। कहीं पर अभी भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो। किसी न्यू प्रोजेक्ट आइडिया है तो वो भी नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tune, stay safe, bye bye.